नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है National Family Health Survey 2019-20। आइए देखते हैं कि अद्यतन National Family Health Survey से संबंधित डेटा में किन बिंदुओं को उजागर किया गया है। यहां एक महत्वपूर्ण बात यह है कि National Family Health Survey 2019-20 से संबंधित पहले फेज का डेटा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा हाल ही में जारी किया गया है। जो लेटेस्ट डेटा जारी किया गया है उसमें 17 राज्य, जिसमें कि महाराष्ट्र, बिहार और वेस्ट बंगाल, और 5 केंद्र शासित प्रदेशों जिसमें कि जम्मू कश्मीर भी ये शामिल हैं। पहले फेज के इस डेटा में कोविड महामारी से पहले इन राज्यों के स्वास्थ्य की स्थिति का आकलन किया गया है। वहीं दूसरे फेज का डेटा, जिसमें कि उत्तर प्रदेश, पंजाब और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों के आंकड़ों को शामिल किया जाएगा और इस कार्य में महामारी के कारण देरी हुई है और इसके आंकड़ों को यह संभावना है कि अगले साल मई महीने में जारी कर दिया जाएगा। मंत्रालय के अनुसार National Family Health Survey 5 और National Family Health Survey 4 दोनों में तुलना करने के लिए कई कंटेंट या कई घटकों को समान रखा गया है। यहां पर जो हम National Family Health Survey 5 और National Family Health Survey 4 देखते हैं तो National Family Health Survey की शुरुआत की गई थी 1992-93 में और उसके बाद से अभी जो डेटा जारी किया गया है यह National Family Health Survey 5 से संबंधित डेटा है। तो हमने क्या देखा कि National Family Health Survey 5 और National Family Health Survey 4 इन दोनों के बीच तुलना करने के लिए कई घटकों को समान रखा गया है, लेकिन National Family Health Survey 5 में कुछ नए घटकों को भी शामिल किया गया है, जैसे प्री स्कूल एजुकेशन, दूसरा विकलांगता, तीसरा टॉयलेट फैसिलिटी तक पहुंच, चौथा मृत्यु पंजीकरण, पांचवा माहवारी के दौरान स्त्रियों के स्नान से संबंधित व्यवस्थाएं और छठा गर्भपात की विधि और गर्भपात का कारण। पहले फेज का जो डेटा जारी किया गया है उसके अनुसार 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में कुपोषण से संबंधित जो स्थिति है उसमें यह बात बताई जा रही है कि कई राज्यों में या तो उसमें मामूली सुधार हुआ है या सुधार की गति पहले की तुलना में कम हुई है। इसमें जो मुख्य रूप से पैरामीटर शामिल किए गए हैं वो पैरामीटर हैं child wasting, child stunting, child underweight और चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट या बाल मृत्यु दर। ये चारों के चारों ऐसे पैरामीटर्स हैं जो वैश्विक स्तर पर कई वैश्विक सूचकांकों में जैसे कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में प्रयोग किया जाता है।
अब हम बात करते हैं पहले पैरामीटर की, मतलब चाइल्ड वेस्टिंग की। चाइल्ड वेस्टिंग का अर्थ है कि इसमें ऊंचाई की तुलना में बच्चे का कम वजन होता है तथा यह तीव्र कुपोषण को दर्शाता है। भारत में चाइल्ड वेस्टिंग हमेशा से एक समस्या रही है, लेकिन यह घटने की बजाय लगातार इसमें वृद्धि देखी जा रही है। जो नए आंकड़े जारी किए गए हैं उसके अनुसार तेलंगाना, केरला, बिहार और असम, उसके अलावा जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में चाइल्ड वेस्टिंग से ग्रसित बच्चों की संख्या में वृद्धि हुई है। महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल के आंकड़े यह बताते हैं कि उनमें कोई भी सुधार नहीं हुआ है। बात करें अगर अंडरवेट की, तो वैसे बच्चे जिनका वजन कम है, तो इन कम वजनी बच्चों की संख्या गुजरात, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना, असम और केरला में बढ़ी है। तीसरे पैरामीटर की बात करते हैं, चाइल्ड स्टंटिंग की। चाइल्ड स्टंटिंग का अर्थ है कि यह उम्र की तुलना में कम ऊंचाई को दर्शाता है तथा यह स्थायी कुपोषण को दर्शाता है। चाइल्ड स्टंटिंग का बच्चों के मानसिक एवं शारीरिक विकास पर भी दीर्घकालिक दुष्प्रभाव पड़ता है। तेलंगाना, गुजरात, केरला, महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल ये ऐसे राज्य हैं जहां पर कि चाइल्ड स्टंटिंग के स्तर में वृद्धि हुई है। International food policy research institute के सीनियर रिसर्च फेलो के अनुसार चाइल्ड स्टंटिंग में यह वृद्धि समस्या बढ़ाने वाली है, क्योंकि ज्यादातर देशों में अब स्टंटिंग से संबंधित मामलों में वृद्धि नहीं हो रही है और चाइल्ड स्टंटिंग में वृद्धि दोनों को, मतलब स्थिर लोकतंत्र और अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर सकता है। बात करते हैं चौथे पैरामीटर की, जो है चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट या बाल मृत्यु दर। इसका अर्थ है कि प्रति हजार जन्म पर पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु। National family health survey five के पहले फेज का जो डेटा है वह यह बता रहा है कि बाल मृत्यु दर यह स्टेगनेंट है, मतलब इसमें ठहराव दिख रहा है, इसमें किसी प्रकार का कोई सुधार नहीं है। जबकि national family health survey third जो कि 2005 और 6 में जारी किया गया और National Family Health Survey चार जो कि 2015-16 में जारी किया गया, तो यह देखा गया कि 10 वर्ष की इस अवधि में चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट में सुधार हुआ है, मतलब उसमें कमी देखी गई है। आंकड़े यह बताते हैं कि पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर प्रति हजार जन्म पर national family health survey third में जहां चौहत्तर थी, वहीं National Family Health Survey चार में यह संख्या घटकर पहुंची थी पचास पर। इसका मतलब यह है कि 10 वर्षों की अवधि में पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर में 33% की गिरावट देखी गई थी, जबकि National Family Health Survey five और National Family Health Survey पांच, इन दोनों अवधियों की अगर तुलना की जा रही है तो यह बात देखी जा रही है कि कई राज्यों में बाल मृत्यु दर में जो सुधार है वह काफी कम है। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो पांच वर्ष से कम उम्र के बाल मृत्यु दर की स्थिति National Family Health Survey चार और National Family Health Survey पांच में समान है, जबकि बिहार में इसमें तीन प्रतिशत की कमी हुई है पिछले पांच वर्षों में। विशेषज्ञों का यह कहना है कि बाल मृत्यु के साठ प्रतिशत जो मामले होते हैं उसका कारण कुपोषण होता है। दूसरे शब्दों में बाल कुपोषण ही बाल मृत्यु की केंद्रीय समस्या है। कई और भी कारक होते हैं, उदाहरण के रूप में कि अगर परिवार की आय में कमी होती है तो फिर कुपोषण की स्थिति बदतर होती चली जाती है। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में National Family Health Survey 2019-20 से संबंधित जो आंकड़े हैं उस पर हमने चर्चा की और National Family Health Survey से संबंधित जो पूर्व के आंकड़े थे उसके साथ तुलना की है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.